हेलो स्टूडेंट्स, ये है हमारा question number 6। An ore containing 12% copper, how many kilograms of the ore are required to get 69 kg of copper? ये कह रहा है कि एक ओर है जिसके अंदर 12% क्या है, copper है, और हमें ये बताना है कि कितने किलोग्राम और चाहिए ताकि उसमें 69 केजी copper आए। आप मुझे बताओ कि कितना ओर है, 100%, उसमें 12% क्या है, copper है। तो हमें ये बताना है कि कितने केजी चाहिए हमें, क्या चीज़, ओर, जिसमें 69 केजी copper हो। तो देखिए आप क्या कहें, आप कहें सबसे पहले let the total amount of ore be x kg। हमने पूरी टोटल क्वांटिटी जो ओर की है, जो 100% क्वांटिटी है, उसको हमने क्या कहा है कि वो एक्स केजी है, ठीक है। नाउ अब इस एक्स केजी का जो है 12%, 12% ऑफ एक्स, मतलब टोटल ओर का 12% जो है वो कितना बैठता है, 69 केजी। हमें नहीं पता कि कितना ओर है, उस सारे ओर में अगर हम 12% निकालें तब हमारा 69 केजी क्या होना चाहिए, copper. तो 12% किसका, टोटल ओर का 69 केजी होना चाहिए। तो हम इसको सॉल्व करते हैं पहले। तो 12 upon 100 of x equals to 69, x की वैल्यू चाहिए तो 69 इंटू 100 अपॉन 12। तो अब क्या करें, हम इसको कट कर देते हैं। तो ये 6 हुआ, ये 50, 2 की टेबल से फिर से 3, 25, 3 की टेबल से ये कट हो रहा है, 3 टू ज़ा 6 और 3 थ्री ज़ा 9, मल्टीप्लाई करो 25 की मल्टीप्लाई 23 से, तो 3 थ्री फाइव से 15 की 5 कैरी 1 और 3 टू ज़ा 6 1 7, 2 फाइव ज़ा 10 की 0 कैरी 1, 2 टू ज़ा 4 और 1 5 और 5 7 5। तो यानी कि x की वैल्यू हमारी कितनी हो गई है, 575 केजी। इसका मतलब पता क्या है कि अगर आप 575 केजी और लेंगे, और का था ना, तो उसके अंदर हमारा जब 12% निकालोगे, 575 केजी का 12% निकालोगे तो 69 केजी आएगा, और ये 69 केजी copper है। मतलब टोटल ओर का 12% जो है 69 है, और वही हमारा क्या है, copper है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें।